आदर्णिय राश्पती जी के अभीभाशन की चर्चा में भागिदार बनने के लिए उपस्तित हुआ हूँ और मैं आदर्णिय राश्पती जी के भाशन को मेरी तरफ से आदर पुर्वक्त धन्यवाद भी देता हूँ अभिनांदन भी करता हूँ अधर्णिय सभापती जी ये पच्चतरवा गणतंत्र दिवस ये अपने आप में एक महत्तपुन मैल्स्टोन है और उस समय समिधान की आत्रा के इस महत्तपुन पड़ाओं पर राश्पती जी का भाशन उसका एक एक अधिहासिक महत्तप भी रहता है और उन्होंने अपने भाशन में भारत के आत्मयुस्वात के बाप कही है भारत के उजबल भविष्ट के प्रती विश्वास को प्रगट किया है और भारत के कोटी कोटी जनों का जो सामर्थ है उस सामर्थ को बहुती कम शब्दों में लेकिन बहुती शांदार तरीके से देश के सामने सदन के माध्यम से प्रस्तुत किया है मैं राश्पतिजी के इस प्रेरक उद्वोधन के लिए और राश्ट को दिशा अंदर देश के लिए अलेक प्रकार से विक्षीद भारत के संकर्प को सामर्थ देने के लिए रदय से बहुत बहुत आभार व्यत्त चर्चा के दर्म्यान अनेक मान्य सदस्यों ने अपने विचार रखे हैं और चर्चा को सम्रुद्द करने का अपने अपने तरीके से प्रयास भी किया इस चर्चा को सम्रुद्द करने के प्रयास करने वाले सभी आधन ये साथ्यों का भी मेरे दय से अभार व्यत्त करता हूं अभिनंदन करता हूं कुछ साथ्यों के लिए आलोचना करना कड़ी बाते करना ये उनकी मजबूरी थी उनके प्रतिवी में संबेदनाय प्रकट करता हूं मैं उजदिन तो कहनी पाया लेकिन मैं खड़ी जी का विशेस आभार व्यत्त करता हूं बहुत भ्यान से सुनदा था खड़ी जी उजदिन गहा हूं और ऐसा हमें नाया एसा बहुत कम मिलता है लोकसभ़ा में तो कभी गभी मिल जाता है लेकिन आधकल वो दूसरी डुटी पर है तो मनुशंजय कम मिलता है लेकिन लोकसभा में मनुशंजी जो कमी हमें खल रही है उछë दिन आप ने पूरी बर दी और मुझे प्रसंता इस बाट की थी कि माने खड़गे जी काफी लंबा और बड़ी इंतहां बजे से इस्थानती से भोल बहते समय भी काफे लिया था तो मैं सोच रहा था कि अज्ञानी मिली के से इतना सारा बोलने के अज्ञादी मिली कैसे सोच तो रहा था लेकिन बाद में मेरे ध्यान में आया कि दो स्पेशल कमांडर जो रहते नो उस दिन नहीं थे और आज पर नहीं रहते लिए और इसलिए भाद भरपूर फाइदा स्वतंत रदा का आदन ये खर्गे जी ने उठाया और मुझे लगता है कि उद दिन खर्गे जी ने सिनेमा का एक गाना सुना होगा ऐसा मोका फिर कहां मिले और खर्गे जी भी खर्गे जी भी है एंपार नहीं है कमांडो नहीं है तो चौके शके मारने में मजा आ रहा था उनको लेकिन एक बात खुशी कि रही है उन्होंने जो चार सो सीट एंडिये के लिए आसिरवाद दिया था और मैं अरवेजी के इन आसिरवाद को आपके आसिरवाद मेरे स्वराखों पर अब आपका शिरवाद वापिज लेना को लेच सकते हैं तो कि एक खपाटो तो हो गए हैं आधनिया सभापती जी मैंने आधनिया सभापती जी मुझे पिछले वर्ष का वो प्रसंद बराबर याद है उस सदन में हम बैठते थे और देश के प्रधान मंत्री की आवाज को गला गोंटे का वर्पूर क्यास किया रहे हैं हम बड़े धैरिये के साथ बड़ी नम्रता के साथ आपके एक एक शब्द को सुनते रहे हैं और आज भी आप न सुनने की तैयारी के साथ आए हैं आप न सुनने की तैयारी के साथ आए हैं लेकिन मेरी आवाज को आप कमा नहीं सकते हैं, देश की जन्ता ने इस आवाज को ताकत दी हुई है, देश की जन्ता के आजिर्वाद से आवाज भी कल रही है, अर इसलिए आपने पिछली बार मैं भी इस बार पूरी तायारी के साथ आया हुई, मैंने सोता हुदा कि उटकोगा कि शायद आप जैसे वेक्तिस हजन में आये हैं, तो मर्यादाओं का पाहन करेंगे, लेकिन डेर पूने दो घंटे तक, क्या जुल्म किया था आप लोगोंने मुझ पर, और उसके बाद भी, मैंने एक भी शब्दों की मर्यादाए तोड़ी नहीं है।